दोस्तों, अगर आप एक Meesho सप्लायर हो तो आपको ऑर्डर के returns आते ही होंगे एंड उनमें से कुछ returns ऐसे होते हैं, कुछ केस ऐसे होते हैं जिनका आपको क्लेम नहीं मिल पाएगा। तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले कि किस तरीके के ऐसी returns होती हैं जिनका आपको क्लेम नहीं मिलेगा, Meesho कोई कंपनसेशन नहीं देने वाला उन, उन प्रोडक्ट्स के returns की। तो इस वीडियो में बिल्कुल एंड तक बने रहना क्योंकि हम डिस्कस करेंगे वो कौन-कौन सी टाइप की returns होती हैं एंड आपको क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए एंड इससे आपको क्या बेनिफिट होने वाला है। तो इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन एंड वैल्यू आपको मिलने वाली है इस वीडियो में। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम शिवम है एंड आप देख रहे हैं eCommerce Guide India, जहाँ पर मैं ई कॉमर्स से रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो आप चाहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो सीधा चलते हैं, वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Meesho ने रिसेंटली ही अपने claim policy में अपडेट्स किए हैं कुछ, एंड उन्होंने ये अपडेट यहाँ पर मेंशन किए हैं नोटिस में Meesho के सप्लायर डैशबोर्ड में कि कुछ क्लेम्स ऐसे होंगे जिनको हम नहीं एक्सेप्ट करेंगे। तो वो क्लेम्स क्या है इनको हम जानते हैं। तो Meesho का कहना ये है कि अगर कोई भी शिपमेंट टेम्पर्ड होती है तो उसका कोई भी क्लेम आपको नहीं मिलने वाला। अब हम ये समझ लेते हैं कि टेम्पर्ड किस सेंस में मैं कहना चाह रहा हूँ। हम तीन चार पॉइंट्स देखते हैं जिससे हम समझ जाएंगे कि टेम्पर्ड प्रोडक्ट्स कौन से होते हैं एंड उनके साथ हमें क्या करना चाहिए। तो पहला पॉइंट है हमारा डैमेज आउटर पैकेजिंग। तो जो भी आपको प्रोडक्ट रिटर्न आ रहा है उसका अगर जो आउटर पैकेजिंग है वो फटी हुई है या डैमेज हो रखी है तो वो मानी जाती है हमारी टेम्पर्ड शिपमेंट में। सेकंड पॉइंट है एडिशनल टेप ऑन पैकेजिंग। अगर आपके पैकेजिंग के ऊपर जो आपने टेप लगाई है उसके अलावा और भी कोई टेप किसी ने लगा रखी है तो वो माना जाएगा टेम्पर्ड शिपमेंट, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि जो भी पर्सन इन्वॉल्व होगा इसमें जिसने ऐसा किया है तो उसने खोला होगा आपके प्रोडक्ट का पैकेज एंड उसमें से ऑर्डर या तो रिप्लेस किया होगा या कुछ और रख दिया होगा, मतलब अ, कोई प्रोडक्ट ख़राब कर दिया होगा या कोई पार्ट निकाल लिया होगा उसका। तो एडिशनल टेप आपको दिखे तो वो भी एक टेम्पर्ड शिपमेंट मानी जाती है। थर्ड है शिपमेंट कंटेंट मिसमैच। अगर आपको लग रहा है कि शिपमेंट के अंदर जो कंटेंट आपको सामने सामने दिख रहा है कि वो, वो वाला कंटेंट नहीं है जो भी आपने डाला है, मतलब जो प्रोडक्ट है वो नहीं है, और या तो फिर आपके लेबल के ऊपर जो आपका लेबल है बेसिकली वो उसमें कुछ और ही लिखा है, कोई और एड्रेस लिखा है, या फिर जो कंटेंट उसके अंदर लिखा हुआ है लेबल के ऊपर कि ये इसके अंदर आइटम होगा अगर ऐसा मेंशन होता है, और वो गड़बड़ है, वो आपने जो भेजा था उससे बिल्कुल अलग है, तो वो केस में हमारा माना जाता है टेम्पर्ड शिपमेंट। फोर्थ पॉइंट हमारा आ जाता है लेबल लुक्स टेम्पर्ड। उसमें क्या होता है, जो भी आपका प्रोडक्ट पैकेजिंग वापस आई है उसमें जो आपका लेबल लगा है उसमें कोई ना कोई डैमेज हो रखा है, या तो वो फटा हुआ है कहीं ना कहीं से, या उसका कोई स्लिप मिसमैच हो रही है, या कुछ ना कुछ हो रहा है, तो वो चीज़ आपका ये फोर्थ पॉइंट में टेम्पर्ड शिपमेंट में आ जाता है। तो अब हम समझ लेते हैं कि अगर आपको ऐसी टेम्पर्ड शिपमेंट आई है तो आपको क्या-क्या करना चाहिए, किस-किस चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट जो आपको याद रखना है वो ये है कि ऐसी कोई टेम्पर्ड शिपमेंट आपके पास आ रही है रिटर्न में तो आपको वो बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करनी है। आपका ये हक बनता है कि आप उसको रिजेक्ट कर सको, वहाँ पे आपको नहीं एक्सेप्ट करनी है तो नहीं एक्सेप्ट करनी है, तो ये चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना। सेकंड पॉइंट का ध्यान रखना कि आपको मेंशन करना होगा कि क्या आपका रीज़न है रिजेक्ट करने का, पीओडी में, प्रूफ ऑफ डिलीवरी के टाइम पे आपको वहाँ पर मेंशन करना होगा, उनके पास एक डॉक्यूमेंट होता है उसमें मेंशन करना होगा कि ये रीज़न की वजह से मैं इस प्रोडक्ट को रिटर्न को एक्सेप्ट नहीं कर रहा हूँ। अब आपको लिखना कैसे होगा, आपको जो फॉर्मेट Meesho की तरफ से मिले हैं वो मैं आपको स्क्रीन पे भी दिख जाएंगे, मैं आपको बता भी देता हूँ कि आपको लिखना है रिजेक्टेड, फिर उसके बाद टेम्पर्ड शिपमेंट है, मतलब रिजेक्ट करा है मैंने, उसके बाद अगला लिखना है टेम्पर्ड शिपमेंट है ये, उसके बाद लिखना है जो भी आपका रीज़न है, मतलब एडिशनल टेप लगी हुई है या फिर आउटर पैकेजिंग डैमेज है, तो वो रीज़न आपको वहाँ पर लिख देना है। तो ये चीज़ से आप अपनी तरफ से सेफ हो जाएंगे उस चीज़ को लेके। तीसरा पॉइंट ये है कि इस पॉलिसी का मिसयूज़ बिल्कुल मत करना, क्योंकि Meesho ने अगर पकड़ लिया तो आपको ही उसका नुकसान होगा, आपको पेनल्टी लगेगी, आपका सप्लायर अकाउंट भी ब्लॉक हो सकता है उस वजह से। अब इसका रिजल्ट क्या होगा, अगर आप ये सब करेंगे पॉइंट्स तो क्या होगा, तो बेसिकली होता ये है कि ये जो आप प्रूफ ऑफ डिलीवरी पे आप ये मेंशन कर देंगे आपका रीज़न रिजेक्शन का, तो ये कोरियर पार्टी एंड जो Meesho है वो आपस में डिसाइड करते हैं, एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन बैठती है एंड देखते हैं कि वहाँ कहाँ किस केस में गड़बड़ हुई थी, कौन सी जगह पे गड़बड़ हुई थी ये एंड किस वजह से ये सब हुआ है। तो जब वो ये क्लेम करेक्ट मानते हैं तो आपको उस केस में आपको कंपनसेशन मिल जाता है, यानी कि रिफंड Meesho आपको दे देगा या जो भी रेजोल्यूशन होगा वो आपको वो प्रोवाइड करेगा, चाहे वो पार्शियल रिफंड हो या फुल रिफंड हो या कोई बातचीत में अगर कुछ बताना चाह रहे हैं Meesho या कुछ भी हो तो वो आपको रेजोल्यूशन डेफिनेटली मिल जाएगा Meesho की तरफ से। एंड अब आप बोलेंगे कि जो बाकी रिटर्न्स आते हैं, जैसे कि हमने प्रोडक्ट रिसीव कर लिया, आउटर पैकेजिंग में कोई गड़बड़ नहीं थी, कहीं भी कोई टेम्पर शिपमेंट नहीं थी, तो उसके बाद अगर मान लो कुछ ना कुछ गड़बड़ होती तो क्या करना है, तो उस केस में आपको सिंपली करना है जैसे कि जो नॉर्मल प्रोसेस होता ही है, आपको टिकट रेस करके रिटर्न में जो भी इशू आ रहा है आपका वो आपको टिकट रेस कर देनी है Meesho पे, तो Meesho आपकी डेफिनेटली हेल्प करेगा उस चीज़ में। अब यहाँ पर मैं आपको दो वीडियोज़ का सजेशन देना चाहूँगा। सो, पहली वीडियो का सजेशन ये होगा कि आपको अगर प्रैक्टिकली टिप्स जाननी है कि कैसे अपनी Meesho पे सेल्स ग्रो करें बिना कोई गड़बड़ के, बिल्कुल एक एथिकल वे में, तो आपके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है, आपको आई बटन में मैं डाल दूंगा, तो वहाँ पर आप जाके डेफिनेटली वो वीडियो चेकआउट कर लेना। एंड दूसरी वीडियो मैं रिकमेंड करना चाहूँगा एड्स को लेके। अगर आपको Meesho के एड्स चलाने सीखने हैं स्टेप बाय स्टेप एंड आप उन एड्स के थ्रू कैसे अपनी सेल्स को ग्रो कर सकते हैं, प्रमोशन करा सकते हैं अपना Meesho के ऊपर अपने प्रोडक्ट्स का एंड कैसे उसकी सेल्स जनरेट कर सकते हैं अपने अकाउंट में, तो उसके ऊपर भी मैंने step by step guidance video बना रखी है, तो वो भी आई बटन में मैं डाल दूंगा, तो आप वो भी वीडियो डेफिनेटली चेकआउट ज़रूर करना। सो I hope आपको ये वीडियो काफ़ी वैल्यूएबल एंड इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को डेफिनेटली लाइक ज़रूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं ई कॉमर्स रिलेटेड ऐसी वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ, तो बेल आइकन को भी दबाना बिल्कुल मत भूलना। एंड Meesho के रिगार्डिंग मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है जिसमें Meesho से रिलेटेड, सप्लायर से रिलेटेड ऑनलाइन काफ़ी सारी वीडियोस मैंने डाल रखी हैं उसमें, तो आप चाहे तो वो मेरे चैनल पर जाके वो प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करें। एंड इसी के साथ वीडियो को हम ख़त्म करते हैं एंड मिलते हैं हम किसी अगली वीडियो में। Till then take care and bye.